देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर एट जो है वो सेवन का बिल्कुल ऑपोजिट है, ठीक है। जो तुमने सेवन में करा इसका उल्टा तुम्हें एट में करना है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि एक लाइन जो है वो मिड पॉइंट से, दोनों साइड्स की मिड पॉइंट से पास होती है, मतलब A D is equal to D B और A is equal to E C. तुमको प्रूव करना है कि वो लाइन पैरेलल होगी थर्ड लाइन के, ठीक है। तो देखो बच्चों, हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर। देखो बच्चों, अगर हम बात करते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी, इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूँ तो देखो बच्चों, ये गिवन है that A D is equal to D B, this is given. तो यहाँ से I can say that A D, इसको अगर मैं रेशियो में लिखती हूँ, इसको नीचे ले आती हूँ तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन के इक्वल है कि नहीं। इसको तुम मानो अपनी इक्वेशन वन, ठीक है। अब तुम ये देखो बच्चों, अब दूसरी चीज़ हमारे पास क्या गिवन है, A E is equal to E C, ठीक है। इसको अगेन मैं रेशियो के फॉर्म में लिख सकती हूँ, तो मैं कह सकती हूँ A E upon E C is equal to again one, ये भी वन के इक्वल है कि नहीं। इसको तुम मान लो अपना इक्वेशन टू, ठीक है। तो अब देखो बच्चों, फ्रॉम वन एंड टू हम क्या कह सकते हैं that A D upon D B is equal to A E upon E C, कह सकते हैं हम ये, ठीक है। अब देखो बच्चों, किसी भी अगर ट्रायंगल में इनके रेशो बराबर होते हैं तो क्या होता है, अगर हम कन्वर्स लगाते हैं by the converse of B P T, क्या कहता है कि अगर रेशियो बराबर है तो क्या होता है, वो लाइन आपस में पैरेलल होती है। तो मैं कहूँगी that D E is parallel to B C. A D upon D B अगर ए ई अपॉन ई सी के इक्वल है, इसका मतलब वो जो लाइन है वो आपस में पैरेलल है, ये कन्वर्स होता है बी पी टी का, ठीक है। क्लियर है, आसान था। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे।